हेलो दोस्तों, Online Study Point में आपका स्वागत है। और आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम भारत में हुए जो विद्रोह और जो आंदोलन है, ठीक है ना, रिबेलियंस और जो मूवमेंट्स हैं उनको डिस्कस करने वाले हैं। सो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारा जो ऐप है that is online study point mobile app, वो लॉन्च हो चुका है, जिस पे आपको free PDF, mock test काफ़ी कुछ मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जाकर के डाउनलोड कर लीजिए। इसके बाद आप लोग जिस किसी भी टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियोस चाहते हैं वो टॉपिक कमेंट करें। जिस किसी भी कमेंट पर सबसे ज़्यादा लाइक होंगे नेक्स्ट हम उसी पर वीडियो बनाएंगे। ओके, सो सबसे पहले हम देखते हैं सन सत्रह सौ तिरसठ में क्या है सन्यासी विद्रोह। ठीक है, इसका मुख्य कारण क्या था? इस आंदोलन का मुख्य कारण भू राजस्व वसूलना और तीर्थ यात्रा कर पर जो है प्रतिबंध, सॉरी तीर्थ यात्रा पर प्रतिबंध लगाना। ठीक है, सन्यासी विद्रोह लगभग सत्रह सौ तिरसठ से लेकर सन अठारह सौ तक चला। ठीक है, यह विद्रोह बंगाल के गिरी संप्रदाय के सन्यासियों द्वारा शुरू किया। ऑब्वियसली नाम से समझ में आ रहा है कि सन्यासियों ने शुरू किया हो गया उसको। ठीक है, इस इस आंदोलन के जो प्रमुख नेता थे वह कौन थे? मजमून शाह, नारायण और मूसा शाह भवानी पाठक। ठीक है, ये कुछ जो थे उस आंदोलन के प्रमुख नेता रहे हैं। ठीक है, बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने जो उनका उपन्यास है that is आनंद मठ, जिससे हमारा जो राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम जो लिया गया है, इसमें जिक्र किया है इन्होंने सन्यासी विद्रोह का। ठीक है, सो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे चुआर विद्रोह की। इस आंदोलन का मुख्य कारण हम बात करें तो अकाल, भूमि कर में वृद्धि तथा अन्य आर्थिक कारण जो है इसमें शामिल थे। ठीक है, चुआर आंदोलन पहली बार सत्रह सौ चौंसठ तथा दूसरी बार सत्रह सौ अड़सठ में हुआ। और चुआर जनजाति के जो लोग थे उन्होंने मीदना, वो जो क्या थे, मीदनापुर जिले के निवासी थे। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें सत्रह सौ छिहत्तर फकीर विद्रोह। इस आंदोलन का मुख्य कारण जमींदारों और किसानों से अधिक कर वसूलना था। बंगाल में यह विद्रोह सन सत्रह सौ छिहत्तर से सतहत्तर में हम बात करें मुस्लिम फ़कीरों द्वारा आरंभ किया गया था। शुरुआत में इसका विरोध जो है मदारी समुदाय के जो है मजमून शाह हैं उन्होंने किया था। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें भील आंदोलन, काफ़ी पूछा जाता है एग्जाम में, लगभग सभी को पता होगा। तो अठारह सौ सत्रह में पश्चिम घाट से इसकी शुरुआत हुई थी और अठारह सौ पच्चीस में भील जनजाति के लोगों ने सेवाराम के नेतृत्व में इसकी शुरुआत की थी। ठीक है, फिर हम बात करें अठारह सौ बीस से बाईस तक मुंडा विद्रोह, तो ये क्या है, छोटा नागपुर और सिंहभूम जिले में जो फैला हुआ एरिया है, ठीक है ना। इस आंदोलन के जो प्रमुख नेता थे वो बिरसा मुंडा थे, ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है। और हमारा जो ऐप है जैसा कि मैंने आपको बताया, जिसमें आपको daily quiz, free PDF, mock test वगैरह सब कुछ मिल जाएंगे, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर के इसको डाउनलोड कीजिए।
नेक्स्ट हम बात करें रामासी विद्रोह तो 1822 में सरदार चित्तर सिंह के नेतृत्व में यह विद्रोह जो है रामोशी जनजाति के लोगों ने किया था और पश्चिम घाट में ये शुरू हुआ था। ठीक है 1825 से 26 में भयंकर अकाल और अन्न के अभाव के कारण इन्होंने उमा जी के नेतृत्व में दोबारा से विद्रोह शुरू किया। ठीक है नेक्स्ट हम बात करें तो पागलपंती विद्रोह, जमींदार की सीमाओं तथा किसानों के बीच का जो झगड़ा था वो इसका मुख्य कारण था और पागलपंती विद्रोह की जो शुरुआत है वो टीपू ने की थी। ठीक है, इस संप्रदाय की स्थापना कर्म शाह के द्वारा की गई थी और आंदोलन 1827 तक चला था। नेक्स्ट हम बात करें तो अहोम विद्रोह, तो ये जो है गोमधर कुंवर के नेतृत्व में हुआ और प्रदेश को ब्रिटिश साम्राज्य में सम्मिलित करना इसका मुख्य कारण था। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें फराइजी विद्रोह, तो किसानों को जबरन नील अफीम की खेती करवाना और ज़मींदारों द्वारा उनका उत्पीड़न होना इसका मुख्य कारण था। और स्थापना हम बात करें तो शरीयतुल्लाह के द्वारा की गई थी और जुलाहा टीटू मीर जो थे ये भी इसके प्रमुख नेता थे। ठीक है, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, ये तो लगभग सभी को पता होगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर हम लोग सेपरेट वीडियो भी लेकर आएंगे। तो मंगल पांडे जिन्होंने बैरकपुर से इसकी हम बात करें शुरुआत की, फिर इसके बाद वैसे तो इसकी शुरुआत मेरठ से मानी जाती है, फिर इसके बाद बेगम हज़रत, काफ़ी सारे लोग मेनली हमारे जो रानी लक्ष्मीबाई, तात्या टोपे, काफ़ी सारे लोग इसके मुख्य नायक रहे हैं। लेकिन ये फेल हो गया था जस्ट because of कि पावर सेंट्रलाइजेशन नहीं था, सब लोगों ने अलग-अलग जगह से अपने तरीके से करने की कोशिश की। ठीक है, मुख्य कारण वह, मुख्य कारण तो काफ़ी सारे थे क्योंकि ब्रिटिश गवर्नमेंट का बहुत ज़्यादा दखल अंदाज़ी होना, लेकिन जो तत्कालीन कारण था वो यही था कि सैनिकों की जो राइफल थी उसमें जो कारतूस यूज़ होने वाली थी उसमें क्या है, गाय की और सुअर की चर्बी का यूज़ होना, ठीक है, इस्तेमाल होना। और अन्य कारण तो बहुत सारे थे, लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति और फिर इसके बाद वेलेजली की सहायक नीति। ठीक है, मुख्य घटनाएं हम देखें तो मंगल पांडे ने क्या किया, जो सार्जेंट मेजर थे ह्यूस्टन को, उनको गोली मार दी थी। ठीक है, अंग्रेज़ों द्वारा जो अंतिम मुगल राजा थे बहादुर शाह ज़फ़र को क्या रंगून जेल में भेज दिया था। ठीक है, और मंगल पांडे को आज़ादी का सर्वप्रथम क्रांतिकारी, पहला शहीद, ठीक है, इनको माना जाता है। नेक्स्ट हम बात करें अठारह सौ उनसठ, तो नील विद्रोह मुख्य कारण क्या है, ददनी प्रथा के कारण बंगाल व बिहार के ज़मींदारों ने ये आंदोलन किया था। ठीक है, तो ये प्रथा क्या थी, तो अंग्रेज अधिकारी किसानों को विवश करके नील की खेती करवाते थे और उनको इसकी कीमत बहुत कम देते थे, जबकि किसान चावल की खेती करना जानते थे और वही करना चाहते थे। ठीक है, नील विद्रोह की शुरुआत उनसठ, सन उनसठ साठ में हुई, अठारह सौ उनसठ साठ में, और बंगाल की हम बात करें नादिया ज़िले में हुई। ठीक है, और नील दर्पण नामक बुक, लेखक कौन है इसके, दीन बंधु मित्र, उसमें इसका विवरण मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात कर लें 1905 बंगाल का विभाजन, सभी को पता होगा ये तो। वाइसराय जो थे लॉर्ड कर्जन थे, उन्होंने घोषणा कर दी थी कि बंगाल का विभाजन किया जाएगा। और उनका, उसका मुख्य कारण क्या रहा तो हिंदू मुस्लिम की एकता से ब्रिटिश राज्य को खतरा होना, ठीक है। और प्रशासनिक गतिविधियां भी इसका कारण थी। और 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन हुआ और इस दिन बंगाल में काला दिवस जो है, काला दिवस के रूप में इस दिवस को मनाया गया। नेक्स्ट हम बात करें 1919 जलियांवाला बाग, तो घटना जो है ये 1919 की है, अप्रैल 1919। और कारण क्या है, ब्रिटिश सरकार द्वारा राष्ट्रवादी नेताओं डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू एवं डॉक्टर सत्यपाल की गिरफ्तारी, ठीक है। तो जलियांवाला बाग में जो ब्रिगेडियर जनरल डायर थे उनके नेतृत्व में क्या हुआ, अंग्रेजी सेना ने आंदोलनकारियों पर गोली चलाकर हत्या कर दी, कई सारे लोगों की जो है जानें गई। और उसी के बाद रविन्द्रनाथ टैगोर ने को जो नाइटहुड की उपाधि दी गई थी उन्होंने वो वापस कर दी थी, ठीक है। ये इमेज में आप देख सकते हैं काफ़ी कुछ। नेक्स्ट हम बात करें तो खिलाफत आंदोलन 1919 में इसकी शुरुआत हुई। मुख्य नेता जो थे शौकत अली, मोहम्मद अली। ब्रिटिश सरकार पर तुर्की के जो खलीफा के अधिकारी को क्या है आ, सुरक्षित करने के लिए दबाव डाला गया था, इसका जो कारण था। फिर हम बात करें मुसलमानों द्वारा इसको चलाया गया था, इसलिए राजनीतिक और धार्मिक आंदोलन था, ठीक है। और 1924 को मुस्तफ़ा कमाल का जो खलीफा पद था वो समाप्त होने के साथ आंदोलन समाप्त हुआ। नेक्स्ट हम बात करें असहयोग आंदोलन, ठीक है, एक अगस्त 1920 को शुरू हुआ, मुख्य नेता महात्मा गांधी थे, ठीक है। चौरा चौरी कांड की अगर हम बात कर लें तो फरवरी 1922 में हुआ। तो भारत के गोरखपुर ज़िले में एक घटना हुई थी जिसमें पुलिस कर्मियों को पुलिस चौकी में आग लगाकर जो है आंदोलनकारियों द्वारा जिंदा जला दिया गया था, ठीक है। और इस घटना के कारण महात्मा गांधी ने जो असहयोग आंदोलन था वह वापस ले लिया था। नेक्स्ट हम बात करें दांडी मार्च, नमक आंदोलन भी जिसको बोला जाता है, महात्मा गांधी के द्वारा निकाला गया था। अहमदाबाद में जो अहमदाबाद के पास स्थित साबरमती आश्रम जो था वहाँ से दांडी गांव तक 24 दिन का पैदल मार्च निकाला गया था, ठीक है। जिससे क्या है, नमक पर जो ब्रिटिश राज के एक अधिकार थे उनको, उनके खिलाफ एक तरीके से, ठीक है। 1942 क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन, शुरुआत 8 अगस्त 1942 को ही, मुख्य भूमिका इसमें भी महात्मा गांधी के द्वारा जो है निभाई गई। और ब्रिटिश सरकार ने भारत देश को, मतलब ब्रिटिश सरकार से भारत देश को स्वतंत्रता दिलाने के लिए जो है इसकी शुरुआत की गई, ठीक है। सो हमारा मोबाइल ऐप जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए, daily quiz, free PDF, mock test, notes, audio revision सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है। और ये हमारी आज की वीडियो थी। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.